आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय परिषद के सदस्य लक्ष्य गर्ग सदस्य बनाओ अभियान के तहत पहुँचे भट्टू कलां। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय परिषद के सदस्य लक्ष्य गर्ग सदस्य बनाओ अभियान के तहत सोमवार को गाँव भट्टू कलां पहुँचे। इस दौरान भट्टू कलां में उन्होंने रोहतास जांगड़ा के घर से सदस्यता अभियान चलाया। इस दौरान अनेक महिलाओं व पुरुषों ने आम आदमी पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। इस अवसर पर अपने संबोधन में लक्ष्य गर्ग ने कहा कि भाजपा सरकार में लोग महँगाई की मार झेल रहे हैं। रसोई से लेकर घर तक चलाना आम आदमी के लिए दुश्वार हो गया है। जिस प्रकार से पूरे प्रदेश में आम आदमी पार्टी को सदस्यता अभियान के दौरान लोगों का समर्थन व उत्साह मिल रहा है, उससे साफ जाहिर है कि आम आदमी पार्टी प्रदेश में अपनी सरकार बनाएगी। उन्होंने कहा कि आम आदमी की सरकार बनने के बाद सबसे पहले फतेहाबाद जिले को नशा व अपराध मुक्त किया जाएगा। उन्होंने कहा कि प्रदेश भर में नशे के खिलाफ विशेष अभियान चलाकर पार्टी द्वारा पूरे प्रदेश को नशा मुक्त करने का प्रयास भी होगा। इस दौरान उपस्थित लोगों ने भी भट्टू व फतेहाबाद को अपराध मुक्त करने की शपथ ली। इस अवसर पर विकास सिंगला, निखिल गर्ग, रोहतास कुमार, विजय जिंदल, दीपक भांभू, अमनदीप, देवेंद्र बाना, आत्माराम मिस्त्री, सतवीर सोडा, कुलदीप, सुमन, शारदा सहित अनेक लोग मौजूद रहे। शांति निकेतन स्कूल ढिंगसरा में वार्षिक परीक्षा परिणाम समारोह हुआ आयोजित। शांति निकेतन स्कूल ढिंगसरा में वार्षिक परीक्षा परिणाम समारोह सोमवार को आयोजित किया गया, जिसकी अध्यक्षता स्कूल डायरेक्टर विजय सिंह बाघेला ने की। इस दौरान स्कूल प्रिंसिपल रण सिंह रेपसवाल ने उपस्थित जन को संबोधित करते हुए कहा कि अभिभावक और टीचर्स के आपस में बातचीत का मुख्य मकसद बच्चों को आत्मनिर्भर बनाना होता है। बच्चे के व्यक्तित्व से जुड़ी बातों को एक दूसरे से शेयर करना और उसकी कमियों को जानना भी है। शैक्षणिक स्तर पर बच्चे में जो कुछ भी कमियाँ हैं, उसे दोनों तरफ से प्रयास करके दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने बताया कि आज स्कूल प्रांगण में कक्षा नर्सरी से कक्षा आठवीं तक बच्चों का वार्षिक परीक्षा परिणाम घोषित किया गया, जिसमें बच्चों ने बेहतरीन अंक प्रदर्शन किया। छात्र और अभिभावक परीक्षा परिणाम को लेकर काफ़ी उत्साहित नजर आए और वे अपने बच्चों के परीक्षा परिणाम से बहुत खुश और संतुष्ट दिखाई दिए। स्कूल में कक्षाओं में प्रथम, द्वितीय व तृतीय स्थान प्राप्त करने वाले छात्र छात्राओं को मेरिट सर्टिफिकेट व शील्ड देकर उन्हें सम्मानित किया गया। उनके उज्जवल भविष्य की कामना की गई। उन्होंने बताया कि बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए विद्यालय में हर प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध करवाई गई हैं।
उन्होंने बताया कि जब से विद्यालय की स्थापना हुई है, तब से लेकर आज तक कोई भी ऐसा वर्ष नहीं रहा जिसमें इस स्कूल के विद्यार्थी किसी भी क्षेत्र में दूसरे स्कूलों के विद्यार्थियों से पीछे रहे हों। उन्होंने बताया कि आज हमारे विद्यालय का नाम खंड व जिले में ही नहीं बल्कि पूरे हरियाणा प्रसिद्ध है। इसी कड़ी में उन्होंने विद्यालय के नए स्तर का शुभारंभ आज ही से ही शुरू किया। उन्होंने बताया कि एक शिक्षक सिर्फ एक ऐसा व्यक्ति नहीं होता जो किताबों में लिखी या पाठ्यक्रम में बताई गई बातों को सिखाता है। बच्चा, बच्चे के सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षक उनके बीच में रहकर उन्हें बहुत सी जानकारियां प्रदान करता है। उन्होंने कहा कि आज के समय में अभिभावकों का जागरूक होना अनिवार्य है और हमें यह बताते हुए खुशी हो रही है कि हमारे विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों के अभिभावक बहुत जागरूक हैं, जिसका श्रेय उन्होंने एसएनपीएस टीम को दिया। शहीदी दिवस पर गाँव पीली मंदौरी में आयुष विभाग की ओर से लगाया जाएगा निःशुल्क आयुष चिकित्सा शिविर। राष्ट्रीय आयुष मिशन के अंतर्गत आयुष मंत्रालय भारत सरकार के तत्वावधान में आयुष विभाग की ओर से 23 मार्च को शहीदी दिवस के उपलक्ष्य में पंचायती धर्मशाला पीली मंदौरी में विशाल निःशुल्क आयुष चिकित्सा शिविर का आयोजन किया जाएगा। सोमवार को प्रेस विज्ञप्ति जारी कर जिला आयुर्वेदिक अधिकारी डॉक्टर मुकेश गोस्वामी ने बताया कि इस शिविर में आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक, पंचकर्म व योग द्वारा जटिल बीमारियों से जैसे एलर्जी, चर्म रोग, जोड़ों का दर्द, खांसी एवं सामान्य रोग, वृद्धों व महिलाओं से संबंधित रोगों व अन्य रोगों की निःशुल्क जाँच के साथ साथ निःशुल्क दवाइयाँ भी वितरित की जाएंगी। उन्होंने बताया कि शिविर में पंचकर्म व योग का जीवंत प्रदर्शन तथा औषधीय द्रव्यों की प्रदर्शनी भी शिविर के मुख्य आकर्षण होंगे। इसके साथ साथ कन्या भ्रूण हत्या को रोकने, घरेलू उपचार की जानकारी, खून की कमी दूर करने संबंधी सलाह, वृद्धों को होने वाले रोगों की रोकथाम व मातृ शिशु स्वास्थ्य के बारे में विशेषज्ञों द्वारा जानकारी दी जाएगी। जिला आयुर्वेदिक अधिकारी डॉक्टर मुकेश गोस्वामी ने आम जनमानस को शिविर में आकर स्वास्थ्य लाभ उठाने का आह्वान किया है। घर से युवती गायब की शिकायत पर भट्टूकलां पुलिस ने किया गुमशुदगी का मामला दर्ज। भट्टू क्षेत्र से एक युवती अपने घर से गायब हो गई। सोमवार को पुलिस ने गुमशुदगी का मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी। पुलिस को दी शिकायत में युवती के पिता ने बताया कि उसकी 24 वर्षीय लड़की 18 मार्च को घर से बिना बताए कहीं चली गई। उसे शक है कि किसी ने उसकी लड़की को अज्ञात स्थान पर छुपा रखा है। उसने अपने स्तर पर काफी खोजबीन की, लेकिन उसका कोई सुराग नहीं लगा, जिस पर पुलिस ने धारा 346 के तहत गुमशुदगी का मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है।
भट्टू कलां स्वास्थ्य केंद्र में मौखिक स्वास्थ्य दिवस पर कैंप हुआ आयोजित। भट्टू कलां के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में सोमवार को मौखिक स्वास्थ्य दिवस के उपलक्ष्य में कैंप का आयोजन किया गया। शिविर में दंत चिकित्सक डॉक्टर मन्नू राठी ने आशा वर्कर व मरीजों को मौखिक स्वास्थ्य की देखभाल करने के तौर तरीके बताए। डॉक्टर मन्नू ने कहा कि मौखिक स्वास्थ्य सही न होने से हम अपने शारीरिक स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकते हैं। हमें अपने दांतों व जीभ को नियमित रूप से साफ करना चाहिए। नियमित रूप से दंत चिकित्सक से मौखिक स्वास्थ्य की जांच करवाएं। उन्होंने कहा कि स्वस्थ शरीर ही सबसे बड़ा धन है, इसलिए हमें जागरूक होकर अपने स्वास्थ्य की देखभाल करनी चाहिए। इस दौरान बच्चों के दांतों का चेकअप किया गया। इस अवसर पर doctor Sushil, doctor Vivek, doctor Kaushal, doctor Kavita, DH Surendra, Rajendra, Kailash सहित स्वास्थ्य विभाग के अनेक कर्मचारी मौजूद रहे।